कड़कनाथ काले मुर्गे की ये प्रजाति वैसे तो सिर्फ झाबुआ जिले में ही पाई जाती है। अन्य जगहों पर उस तरह का वातावरण नहीं मिल पाने के कारण ये प्रजाति अन्य जगहों पर दिखाई नहीं देती। देश भर में प्रसिद्ध काले मुर्गे की ये प्रजाति कड़कनाथ अपने रसीले, स्वादिष्ट और औषधि गुण के मांस के कारण बहुत ही महंगे बिकते हैं, परंतु धीरे धीरे ये प्रजाति विलुप्त होती जा रही है। जहां काले मुर्गे कड़कनाथ को संरक्षित कर रोजगार के अवसर ग्रामीणों को उपलब्ध करवाए जा सकें।
कड़कनाथ मुर्गी पालन कार्यक्रम की महत्वाकांक्षी परियोजना पशुपालन विभाग व एकीकृत आदिवासी विकास परियोजना के सामंजस्य से जबलपुर जिले के विकास खंड कुंडम के आदिवासी बाहुल्य ग्रामों में आदिवासी परिवारों के स्वास्थ्य पोषण आहार की उपलब्धता कराने के साथ साथ आर्थिक समृद्धि प्रदाय कर रोजगार उपलब्ध कराकर स्वावलंबी बनाने की मंशा से परियोजना को लागू किया जाना प्रस्तावित किया गया है। कड़कनाथ मुर्गी 20 सप्ताह से भी कम उम्र में एक किलो वजन की हो जाती है। लगभग छह माह में अंडे देना प्रारंभ कर देती है, जो अपने जीवन काल में 80 से 90 अंडे देती है। इन मुर्गियों में खासियत होती है, ये अपने अंडों पर बैठकर 21 दिनों में चूजों को अंडों से बाहर निकालती हैं। इन मुर्गों का मांस, रक्त व आंतरिक अंगों का रंग काला होता है, जो कि मेलेनिन के कारण होता है। कड़कनाथ मुर्गों के मांस साधारण मुर्गों के मांस से अधिक 25.47 प्रतिशत प्रोटीन व वसा दशमलव शून्य सात तीन प्रतिशत, कोलेस्ट्रॉल एक दशमलव शून्य तीन प्रतिशत व अधिक पोषण युक्त होती है। इन मुर्गियों का जबलपुर जिले में नानाजी देशमुख पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय में विगत सत्रह वर्षों से पालन करते हुए इसका परीक्षण, संरक्षण व उन्नयन शुद्ध नस्ल के रूप में किया जा रहा है।
कार्यक्रम के तहत साढ़ कड़कनाथ मुर्गे मुर्गियों के लिए 10 बाई 10 के 100 वर्ग फुट स्थान की आवश्यकता होती है।
वर्षा ऋतु का पानी मुर्गी घर में प्रवेश ना करे। फर्श कंक्रीट, पत्थर या ईंट का होना चाहिए। लकड़ी, लोहे के मजबूत दरवाजे चौड़ाई पर लगे होना चाहिए। लंबाई पर दशमलव नौ फीट की दीवार तथा ऊपर डेढ़ मीटर की मुर्गा जाली लगी होना चाहिए। साथ ही छत पर एस्बेस्टर शीट को लगाना उपयुक्त होता है। छत की शीट एक मीटर तक बाहर निकली होनी चाहिए, जिससे बारिश का पानी मुर्गी घर में प्रवेश ना कर सके।
कड़कनाथ मुर्गी का पालन प्रबंधन। एक दिन के कड़कनाथ मुर्गी के चूजे अपने शरीर का तापमान एक सा नहीं रख पाते। चूजों को अतिरिक्त तापमान कृत्रिम तरीके से चार सप्ताह तक देना पड़ता है। तापमान bulb, infrared bulb, heater rod से बूडर में रखकर देना पड़ता है। बूडर बाँस की टोकरी, टीन या लकड़ी के बने होते हैं। चूजों को फर्श पर लकड़ी का भूसा या चावल की भूसी का दो से तीन इंच बिछावन बनाकर रखना चाहिए। पीने का पानी एवं आहार के बर्तन साफ़ एवं जीवाणु रहित होना चाहिए। चूजा आने के पहले बर्तन भरकर रखना चाहिए। इस प्रकार तीन माह तक चूजों को रखा जाता है। तीन माह के बाद चूजों को दिन में चरण के लिए छोड़ा जाता है। शाम होने के पहले घर वापसी आने के लिए दाना डालकर प्रोत्साहित किया जाता है, जिससे रात्रि में मांसाहारी पशु एवं पक्षियों से सुरक्षित रखा जा सके। चूजों की आहार व्यवस्था। चूजों का संतुलित आहार बाज़ार में उपलब्ध है। चूजों का आहार एक से आठ सप्ताह, ग्रोवर आहार आठ से बीस सप्ताह, लेयर आहार इक्कीस से बहत्तर सप्ताह की उम्र तक देना चाहिए। कड़कनाथ मुर्गियों का आहार तीन माह पश्चात ग्रामों में उपलब्ध कनकी, ज्वार, मक्का, रागी, बाजरा आदि ऊर्जा के लिए दिया जाता है। प्रोटीन के लिए सोयाबीन चूर्ण या मूंगफली की खली उपयोग की जा सकती है। चूजों के आहार ग्रहण करने की व्यवस्था एक साथ होनी चाहिए। समय समय पर दाना पानी के बर्तन को भरते रहना चाहिए। मुर्गियों को हमेशा स्वच्छ पेयजल, शीत ऋतु में अधिक ठंडा तथा ग्रीष्म ऋतु में अत्यधिक गर्म पानी नहीं देना चाहिए। प्रति इकाई स्थापित करने पर आदिवासी परिवार को मुर्गे की बिक्री से लगभग सोलह हजार रुपये तथा अंडों की बिक्री से लगभग अठारह हजार रुपये तक का लाभ प्राप्त हो सकता है।
एक मुर्गा बेच के बच्चों के लिए किताबें वगैरह ले आते हैं, कापियाँ ले आते हैं, कपड़ा लेते हैं। कोई बीमार हो जाता है तो फटाक से मुर्गी बेच देते हैं तो इलाज करवा देते हैं।
पशु चिकित्सा विभाग से चालीस पैंतालीस मुर्गी मिली होंगी ना आपको?
हाँ मिली रही।
मिली थी इसमें। इसमें कितने मुर्गे बचे थे आपके पास पालने के बाद में?
पाँच मुर्गे बचे थे।
पाँच मुर्गे। उनको आपने बेचा?
हाँ बेचे साहब।
कितना पैसा कमा लिया इसमें? एक मुर्गा कितने का बिका?
अरे वो मकान अरे वो हम तो पाँच सौ का दे दे रहे जी।
पाँच सौ का मुर्गा। मतलब आपने पाँच बेचा तो ढाई हज़ार रुपये का आपको फ़ायदा हुआ होगा। ठीक है ना?
और मुर्गी आती तो अंडा भी देती थी।
अंडा अंडा कितने दिए होंगे दिन में?
अंडा तो देते तो लड़को और कहूँ खा ले कहूँ बेच दे पाँच रुपया के है संदवा
अच्छा तो अंडा भी बेचने से फ़ायदा हुआ ना आपको? कुछ तो पैसा मिला होगा।
जी हाँ हाँ जी।
और जो बाद में जो मुर्गी बची थी, कुड़क मुर्गी बची थी उसको?
तो मुर्गी भी बेच डाले फिर।
कितने के कितने की बेची वो?
वे मुर्गी ढाई तीन सौ की बिकी रही एक।
ढाई तीन सौ। कुल चलो ठीक से मतलब आपको फ़ायदा हुआ।
जी हाँ।
अच्छा आगे आप मुर्गी पालेंगे इसमें और? अगर आपको सुविधा दी जाए मुर्गी पालेंगे आप उसमें?
हाँ सो तो
ये बाँस है।
जाली आली मिलेगी तो बनवा लेंगे।
नहीं आपको तो वैसे पूरा बल्ली बाँस से पूरा बनवा के ऊपर या तो सीट लगवा लो। तो अभी जो मुर्गी है वो अगर आप पालेंगे दड़बे में पालेंगे तो उसमें आपको क्या है अच्छे से पाल पाओगे और पाल लोगे और उसका अच्छे से अगर बेचोगे तो जो कड़कनाथ
ठीक है साहब। नहीं तो पाल लेंगे हम। हाँ। भाई इतनी सहायता सरकार दे रही है तो हम ही <laughs> पाल लेंगे हम।
हाँ एक अच्छी क्या है कड़कनाथ जाति की प्रजाति की मुर्गी मिलेगी जो कि अच्छी रहती है उसकी काफ़ी अच्छी कीमत मिल जाती है उसके अंडे भी महँगे बिकते हैं और इससे क्या अगर आप पालोगे तो आपको आगे जाके है आर्थिक लाभ टाइप के मिलेगा तो इससे क्या है आगे आप अपनी ज़्यादा अच्छी आमदनी कमा सकते हो और अपना परिवार में थोड़ा कुछ उसमें मदद मिल जाएगी।
जी। हाँ ठीक। ठीक है साहब, जब ऐसा होगा तो काय को बेचेंगे पालेंगे फिर हम तो।